यह वाला कंट्रोलर पेचान में यह आपने हमारे चैनल पर पहले देखा भी होगा इसका नाम है 20 port का Ultra HD कंट्रोलर पहले रेट कलर में आता था भी वाइट कलर में आ गया है इस कंट्रोलर के हमने वीडियो जो डाला था आप लोगों ने उस पर बहुत ही जादा प्यार दिया लेकिन उसमें एक डिमार्ड आप लोगों की थी कि हमें इसमें चाहिए 100 बल्ब वाला यह जो था ना हमारा कंट्रोलर इस पर 50 बल्ब चलते थे एक लाइन पर क्योंकि यह बीस पोर्टेट अट्रोल एक हजार पल्ब होते थे इसलिए हम आपकी डिमार्ड के उपर लेके आ बहुत ही पड़ी है इसमें डिजाइन से और बहुत ही अच्छी इसमें डाली हुई यह वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको बोलना है जो अपने लाइटिंग कम्यूनिटी से रिलेटेड है उन लोगों को ताकि हम अल्ट्राइजडी का कंट्रोलर और यह रहा है इसका सेट अप अंदेरा है कुछ दिखने रहा होगा लेकिन मैं आपको थोड़ा पास से दिखाऊं तो हमने यूज यहाँ पर किये हैं तीन इंच वाली पिक्सल के केप वाले जो पट्ने हैं वो और यह टोटल मैंने जो है आपको दिखाने वाला हूँ क्योंकि एक कंट्रोलर में आपको डिजाइनिंग समझ में नहीं आएगी उसका कारण यह है कि हाइट ज़्यादा होती है और वीड़ कम होती है इसलिए दो कंट्रोलर को एक साथ चलाऊंगा और उससे आपको यह भी आइडिया हो जाएगा कि इसकी टाइमिंग कितनी फरफेक्ट है कि यह एक्जेक्ट सेम टाइम पे डिजाइन को चेंज करता है और जब आप इनको लगाएंगे ना तो एक्जेक्ट सेम टाइम पे जब डिजाइनिंग चेंज होती है तो उससे सिंक्रोनाइजेशन आपको बता चलता है कि आप चाहे मैंने वायर के जो इसक्रू है ना इसको डिला कर लिया और आपको यह ध्यान रखना है इस साइड में ना कभी-कभी यह उपर नहीं होती है पिन तो टेस्टर से इसको उपर कर सकते हैं आप तो अभी यह वायर हमने कुछ इस तरीके से डाला और सिंपली बस इसक्रू को टाइ कर लेता हूं कि और यह जो करनेक्शन पट्टा है ना मारा के स्पेशल कनेक्शन पट्टा है कि जो वायर इसमें डले हुए ना इस्पेशली डाटा के लिए डिजाइन हुए हैं और यह जो हमारा कंट्रोलर है इसमें आपको यहाँ पर जो 20 पोर्ट है ना वो दिखने को मिलेंगे और पट्टे में हमने कुछ इस तरीके से मनाया हुआ है कि सेंटर में इसको बनाते हैं 10 पोर्ट इस साइड के 10 पोर्ट इस साइड के तो 20 वायर हमारे यहाँ पर जुड़ गए बनाना हो चाहे वो काटना हो चाहे वो काटना हो करना तो सबसकेशन और फट्राल्मपरा इस सब्सकुरिश कर ररैं तो यहाँ पर यूस करने वाले और और यहाँ पर देखे दो ब।सों कि यहाँ है और 10 पट्ती 노री तो यहाँ पर और हमारे पास पावर सप्लाई में यह उप्शन रहते हैं, यहाँ पर लिखा होता है, तीन प्लस होते हैं, तीन माइनस होते हैं, किसी किसी में दो प्लस होते हैं, दो माइनस होते हैं, तो आप इनको प्लस हमारे दो है ना, इन दोनों को मैं इस दोनों के प्लस में जोड़ द सब्सक्राइब लगबग आता है यह अर्थिंग के लिए है और उसके बाद हमारा यह प्लस जो में लाइट है वो लाइन और नूटल दो यहां पर है तो लाइन नूटल में यहां पर जोड़ लेता हूं वह पतला वायर भी ले सकते हैं बगी में जो अपनी वह वाला भी इसमें लगा सकते हैं तो में फिलाल यह जो एक नॉर्मली फ्लेक्जिवल वायर होता है यह वाला यूज कर रहा हूं आप भी वायर है वह यूज कर सकते हैं और सिर्फ एल और एन में इसको जोड़ना है जिससे हमारी इस पावर सप्लाई का गनेक्शन तो लेकिन हमारा जो कंट्रोलर है इसको अभी पावर देना बात की है तो हम यहां से एक वायर उठाएंगे चोटा वाला टुकड़ा जिसमें प्लस और माइनस का जो वायर है वह डिरेक्टली पावर सप्लाई में जोड़ना रहेगा आप चाहें तो जिसमें वायर जोड़ दि इसलिए बता रहा हूँ अब इसको क्या करना है डिरेक्टली हमें यहां पर लगाना है तो मैं चाहूं तो इसमें भी लगा सकता हूं और इसमें भी लगा सकता हूं कोई प्रोब्लम नहीं है तो मैं भी माइनस वाले में लगा देता हूं यह वाला जो माइनस है हमारा एक ए आपको बताते हैं किस तरीके से चलता है तो यह हो गया हमारा सेटप कंप्लीट अभी बस इसको प्लग करना है और हमारा सिस्टम चालू हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से दोनों पावर सप्लाई को मैं एक साथ चालू करूंगा जिससे सेम टाइमिंग का आपको पता चलेग हमारा सिस्टम चालू हो गया है अब इसको चाहिए आप एक राज चलाईए दो राज चलाईए तीन राज चलाईए पर्मानेंट चलाईए आपका सेटप है वह बिल्कुल एक्जेक्ट सेम टाइमिंग पर चलेगा अभी एक कंट्रोलर वहां पर लग रहा है दूसरा कंट् में हां ही शांच में हा आपका से कर Agrेण के बिle यह दूमा है अब्ल्मा है आपका सेमाय 같아 यहाँ के तरन का में है मूव तो प्रत्लाईख ट शलाईए पर चाहिए । झाल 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 झाल